तो वाट इस पाइफ़न पाइफ़न एक मल्टी पर्पस प्रोग्रामिंग लेंग्विज है जो के वेब ड्वेल्मेंट, डेस्क्टॉप ड्वेल्मेंट और रिसर्च पर्पस के लिए यूज होती है तो वाइ पाइफ़न? पाइफ़न जो है वो डिफरेंट प्लेटफर्म को स्पोर्ड करती है लाइक विंडो, मैक, लिनिक्स और रेस्परीपाय वगेरा इसके लावा इसका जो सेंटेक्स है वो बहुत ही सिंपल है जिसमें इंग्लिश के कीवर्ड यूज होते हैं जिनको अंडरिस्टेंड करना हमारे लिए इजी होता है इसके लावा हम चंद लाइन का कोड लिखके काफी हैवी टास्क इससे परफॉर्म करवा सकते हैं मतलब इसका जो सेंटेक्स है वो बिलकुल सिंपल है और इसके लावा जो इसमें है इंटर्पेटर यूज होता है तो हम कुछ लाइनों को हम चला कर अपना रिजर्ट देख सकते हैं जबके इन कंपाइलर के केस में हमें पूरे का पूरा प्रोग्राम जो होता है उसको रन करना पड़ता है रिजर्ट्स देखने के लिए इसके लावा यह प्रोसीजरल अब्जेक्ट औरियेंटिट दोनों को सपोर्ट करती है इसके लावा यह जो डिफ्रेंट प्रोग्रामिंग लेंगविज है उनमें semicolon use के जाता है, जबकि इसमें उस हम जण-जड से बच जाते है और इसमें जो whitespaces का इस्तेमाल के जाता है, जिसे हम indentation कहते हैं इस से हम उसका किसी भी कीजह का scope define करते हैं लेकिन दूस्री Programming languages उनमें curly braces हम इस्तेमाल करते हैं scope अब हम python का basics and text सीखने जा रहे हैं इसके लिए हम pycharm id यूज़ करेंगे तो हमारी जो previous video है उसमें हमने इसको install करने का तरीका बताया हुग आप उस video को देख सकते हैं अगर आपने pycharm install करना है अगर पहले install है तो आप search bar में type करके pycharm open करें हम यहां से एक new project create करते हैं जिसको हम नाम देंगे learn python का हमारा जो virtual environment है python का वो setup होने जा रहा है तो आप प्रॉजेक्ट क्रियेट हो चुका है अब हम यहां पे पाइफन फाइल क्रियेट करेंगे उसके लिए फाइल पे ग्लिक करते हुए नियू पे क्लिक करें और यहां पे python फाइल पे क्लिक करें इसको हम नाम देंगे python का प्रेस एंटर हमारी python फाइल एक क्रियेट हो चुकी है अब हम कोई भी प्रिंट करना चाहते हैं तो उसके लिए प्रिंट का फंक्शन यूज होगा जो स्ट्रिंग हम प्रिंट करना चाहते हैं उसको डबल कुटेशन में टाइप कर देंगे अब हम इस code को run करना चाहते हैं उसके लिए right click करते हुए run python पे click करें आप देख सकते हैं कि string प्रिंट हो चुकी है अब हम चाहते हैं कि कोई भी variable define करें और उसको हम प्रिंट करें लाइक टेंप्रेट्चर आज का जो टेंप्रेट्चर है for example 30 डिग्री है अब हम इसकी वैलियो प्रिंट करना जाते हैं उसके लिए प्रिंट फंक्शन यूज करेंगे और टेंप्रेट्चर रन से क्लिक करें दुबारा तो इसमें जो हमारी वैल्यू है वो प्रिंट करा दिये झाल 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 करेंट उस्या